दो और टॉपिक्स हैं जिनके बारे में बात करना है मुझे। पहला टॉपिक है भैरव। शिव जी के ही रूप होते हैं। मेरे ख्याल से भारतीय भी अक्सर नहीं जानते ज़्यादा भैरव के बारे में। आ, आपने कब जाना, क्या जाना, ये जानना चाहूँगा। और I think only Kaal Bhairav अक्सर लोग थोड़ा बहुत जानते हैं क्योंकि काल भैरव के मंदिर है बनारस में, पर भैरव अलग अलग टाइप के होते हैं। तो विमलानंदा जी ने ही आपको भैरव के बारे में समझाया?
हाँ, नाउ ऐसा आमतौर से लोग कहते हैं कि अष्ट भैरव हैं, मगर वो अष्ट वो अष्ट नाम, अष्ट मतलब आठ, आठ भैरव हैं, मगर वो आठ भैरव का नाम अलग अलग हैं।
जी।
ऐसा नहीं है कि एक ये एक आठ नाम का लिस्ट है, मगर दूसरा ये ग्रंथ में अलग नाम का होगा। तो भैरव तत्व एक चीज है और और भैरव मैनिफेस्टेशन है अलग अलग होगा, मगर सब महत्वपूर्ण बात यह है कि भैरव का भैरव का अस्तित्व और भैरव उसका ये संस्कृत का शब्द है और um, इसका मूल, इसका रूट है um, भी भय, भय मत का मतलब डर।
जी।
और भैरव का ये ये शंकर भगवान शंकर, वो एकदम शांत मगज का शंकर भगवान, हमेशा ऐसा बैठते हैं, गंगा जी गिरते हैं सर पे, शिवलिंग की तरह काम शांतपना। बट भैरव वो भी शिव हैं, मगर डराने वाले शिव हैं।
सॉरी यार, आपका Podcast का फ्लो तोड़ दिया, पर मैं बस ये कहना चाहता हूँ, firstly thank you for supporting us throughout the years. Secondly, हमने एक नया इनिशिएटिव स्टार्ट किया है जिसका नाम है BeerBiceps SkillHouse। इसकी इंटेंशन ये है कि भारत की अपस्किलिंग जर्नी में हम अपना थोड़ा सा योगदान दे दें। हम लेकर आए हैं आपके लिए कमर्शियल एडिटिंग का कोर्स, क्योंकि ये है BeerBiceps टीम का कोर स्किल सेट। बहुत सारे अपस्किलिंग कोर्सेज आ रहे हैं, तो at least check out BeerBiceps SkillHouse, follow our YouTube channel, follow our Instagram page. But for now, enjoy this episode of TRS.
Bhairav का मतलब डराने वाले।
जी
और क्या डरा, कैसा लोग डरते क्यों? मृत्यु से डरते हैं। तो भैरव का स्वरूप है, स्मशान का स्वरूप है, भैरव का स्वरूप है ये ये मृत्यु जब आ पा, जब आ रहे हैं पास हैं मृत्यु, वो भैरव स्वरूप है। और भैरव क्योंकि सब लोग डरते हैं मृत्यु,
जी जी जी।
और इसलिए काल भैरव वो बनारस का कोतवाल हैं।
हम्म।
और जब कोई जाते हैं बनारस में, मैं प्रार्थना करता हूँ किसी किसी भी व्यक्ति जो बनारस चले जाएंगे कि सर्वप्रथम आप जाइए काल भैरव का जगह, काल भैरव का मंदिर मैदागिन से दूर नहीं है, और नमन करना है और बोलना कि भैरव बाबा प्लीज़ मेरी इच्छा है बनारस का दर्शन लेना है, तो अगर आप परवानगी देंगे तो मैं ज़रूर बनारस का दर्शन वो मैं सफलता रहूँगा होगा।
जी।
अगर इस समय उचित नहीं है मेरे लिए तो प्लीज़ मुझे समझाना और मैं भाग जाऊँगा जल्दी, क्योंकि यहाँ को ऐसा यातना मतलब ये मारपीट करना प्लीज़ अब अब नहीं होगा। Thank you. नम्रता से कहना और फिर दयावान हैं,
जी। बनारस एक ऐसी जगह है सर जहाँ अगर आपने एक हफ्ता बिताया वहाँ, वन वीक, और श्रद्धा से काल भैरव की प्रार्थना करी स्टार्ट में, तो उस वन वीक में ना बहुत कुछ हो सकता है आपके साथ।
बहुत कुछ हो सकते हैं।
पर वो खुले दिमाग खुले दिल के साथ जाना चाहिए वहाँ, कि shiv ji के पास अगर आप जाना चाहते हो तो बनारस जाओ, खुले दिमाग खुले दिल के साथ।
एग्जैक्टली।
वहाँ कचरा वचरा मत फेंको प्लीज़। <laughs> I don't know अगर ये आप नोटिस करते हो कि बहुत सारे इंटरनेशनल लोगों, फॉरेनर्स को हमेशा ये लगता है कि भारतवासी अक्सर यहाँ वहाँ कचरा करते हैं, जो सच है अनफॉर्चुनेटली। दुख होता है ये बात कहकर। I don't know how you feel about it. और इस वजह से ना बहुत सारे फॉरेनर्स भारत नहीं आते। एक, एक तरफ मोदी जी कह रहे हैं कि हमारी टूरिज्म इंडस्ट्री को आगे बढ़ना चाहिए, पर अगर एक्चुअली मैं मेरे फॉरेनर दोस्तों से बात करूं, उनको क्यूरियोसिटी होती है, भारत आना होता है, पर डरते हैं गार्बेज लिटरिंग की वजह से कि यार आप लोग बहुत ज़्यादा कचरा करते हो यहाँ वहाँ।
मैं चालीस साल से बनारस जा रहा हूँ और अब बेचारा गुजर गए, मगर एक प्रोफेसर वीरभद्र मिश्रा थे, वो बीएचयू का प्रोफेसर थे और स्वयं तुलसी घाट मंदिर का महंत था।
जी।
और क्या पता है कितने साल से स्वच्छ गंगा परियोजन के के बारे में काम करते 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 और अब तक गंगा जी स्वच्छ नहीं है, क्योंकि अब तक ये कचरा गंदगी ये गंगा जी में पहुंच जाते हैं। और क्यों गंगा जी इतना इतना पवित्र नदी है कि वो सोचना चाहिए कि पवित्र पवित्र जगह पे कचरा क्यों फेंकना है?
ये पाप होता है।
ये पाप है।
जी। और मतलब हिंदू ही फेंकते हैं, ये मैंने देखा है कि पूजा कर रहे हैं एक जगह, फैमिली चिप्स खा रही है और चिप्स के पैकेट ऐसे फेंक देते हैं गंगा में। मैं आप गंगा मैया की पूजा कर रहे हो, उसके बाद ही गंगा मैया का अपमान कर रहे हो।
समझ भी नहीं आता।
और सिर्फ गंगा मैया नहीं, भूमि माँ नाम की भी एक देवी होती है, यानी कि अर्थ। अगर मान लो आप ट्रैकिंग के लिए गए हो, ठीक है, चिप्स विप्स वहाँ खाना है खाओ, पर वो पैकेट को फेंको मत ऐसे, बैग में रखो, कच्चे के डिब्बे में जाकर फेंको। और ये भारत में हर जगह होता है, कम होने लगा आजकल थोड़ा बहुत, पहले ज़्यादा होता था।
तो कम हो गया, काफ़ी कम हो गया, मगर फिर भी और कम होना चाहिए। कितना मुश्किल तो नहीं है। अगर अगर कचरा है तो जेब में रखना है और जब पहुंच गए ये शहर में तब निकालना है सब।
जी।
बट पवित्र जगह प्लीज पवित्र रखना है।
बनारस के बारे में थोड़ा सा बात करते हैं सर। आम, किसी इंसान को बनारस क्यों जाना चाहिए?
बनारस जाना चाहिए जब एक मकसद है, जब एक अर्थ है, एक पर्पस है। वहाँ जाना नहीं है केवल ऐसा देखना है, क्योंकि कुछ शायद अनिष्ट होगा। जाना है या तो अस्थि विसर्जन करने के लिए, या तो पितृकर्मा करने के लिए, या अगर आप कोई भी प्रकार का संत या देवता का का, का दर्शन लेने होगा, या तो अगर ये श्री भगवान शंकर का दर्शन लेना होगा, सिंसियर सिंसियरली सच सच दिल से तब जाना।
जी। जी।